हैंलो सिभिल ऐन्जिनियर्स मैं हूं संदीप सिंग प्रोफेशनल एस्टीमेशन और और आप सभी एंजीनियर्स के लिए कॉर्परेय टेंटर एंजिनियर्स मैं आप सभी लोगों का रिनफॉर्स ट्रेनिंडिंट इस्टिूट Will प्रेटफर्म पर सौगत करता हूं और आज मैं आपके साथ डिसक्स करूंगा कि construction drawings क्या होती है और drawing का क्या importance है और drawing को किस तरह से read किया जाता है वो आज मैं आपके साथ discuss करूंगा basically इस session में लोग discuss करने वाल है कि structure drawings को किस तरह से read किया जाता है वो जब भी construction drawing बनती है तो सबसे पहले आपका architectural drawings बनता है जो आपका architecture engineer बनाता है वो आपको दिखाता है कि जो आपका project है वो कैसा दिखेगा means वो आपको एक overall धांचा बना के देता है कि आपका जो project है बनने के बाद कैसा दिखेगा उसके बाद आपके M.E.P के engineers साते हैं जो आपको बताते हैं कि जो building है वो आपकी कैसे run करेगी जॉट की building है उसकी services है वो कैसे काम करेंगी वो सब आपको यह information देता है उसके बाद जो number आता है वो आता है आपका structure engineer का structure engineer क्या करता है जो आपको धाचा बना के दिया है, वो साइट पे किस तरह से सस्टेन करेगा, उस बात की आपको information देता है, means वो project में एक जान डालने का काम करता है, कि बिल्डिंग आपकी साइट में कैसे सस्टेन करेगी, वो चीज़ है, उसके बाद आपका जो structure engineer है, वो क्या करता है, वो decide करता है कि जो आपका foundation है, उसका क्या depth होगा, जितने भी RCC member हैं, उसके क्या specifications होगे, concrete की क्या grade यूज होगी, और जो आप still use करने वाले हैं, उसके क्या specifications होगे, यह सारी चीज़ें आपका structure engineer decide करता है, यही सारी चीज़ें आज हम अपनी session में discuss करने वाले हैं, तो सबसे पहले हम इसके बारे में देख लेते हैं, construction drawing और उसकी reading बहुत important है, यह matter नहीं करता है कि आप construction industry में क्या करना चाहते हैं, आप site engineer बनना चाहते हैं, आप estimation engineer बनना चाहते हैं, आप planning engineer बनना चाहते हैं, यह matter नहीं करता है, अगर आपको successful civil engineer बनना है, तो आपको drawing reading आने ही चाहिए, क्य आती है तो आप एक successful civil engineer बनने की आधी जंग तो बैसे ही फते कर लेते हैं क्योंकि जब आपको drawing reading आएगा तो आप proper तरह से site पे execution करवा पाएंगे और आप proper तरह से estimation कर पाएंगे वो सारी चीज़ें आप एक drawing reading से कर सकते हैं यही आज हुआ लोग discuss करने वाले हैं तो सबसे पहले देखेंगे आपका यह structure drawings है यह देखेंगे एक ग्राउंड फ्लोर मिलेगा आपका फर्स्ट फ्लोर होगा और आपका second फ्लोर होगा इसका complete detail इसमें दिया हुआ है जब भी आपको कोई drawings मिलता है तो उसमें क्या होता है सबसे पहले आपको क्या करना है जब भी आपने पास कोई drawing होता है उसमें आपको specifications दिये रहेंगे drawing के front page में या फिर आपको drawing के sites में आपके पूरे specifications होंगे इस project की regarding जैसे यह जो आप drawing देख रहे हैं इसके starting में ही आपको पूरे specifications दे रखे हैं कि जो आपका client है उसका क्या नाम है जो project है उसका क्या नाम है और उसके regarding जो भी specifications है वो आपको इसमें मिल जाएंगे यह पूरा आपको drawing का title दिया हुआ है कि इस drawing में कितने pages हैं तो आप यह देखेंगे at the end यह आपको इसमें 31 आपको सबसे पहले drawing को read करें तो आपको काफी कुछ सीखने को मिलेगा कि किस तरह से project हमें execute करना है तो यह आपको drawing में देखेंगे जैसे यह आपको drawing दे रखा है तो इसमें यह सारे specification दे रखेंगे यदि इसके बाद भी आपको कोई दूसरा drawing मिलता है तो इसमें आप यह इसका जो यह bottom बाला portion होता है यह आप देख रहे हैं इसमें आपको पूरा drawing का detail मिलेगा otherwise आप जो यह right बाला portion देख रहे हैं right top corner होता है यह आपका right bottom corner होता है यह आपको complete detail होता है project के बारे में वह चीज़ है तो यह देखेंगे आपको यहाँ पर project के general specifications दे रखेंगे कि इ यह आपको general specifications दे रखें इसमें आपको दे रख आ है कि स्पोजेक्ट में जो भी dimensions हैं वो आपकी किस में होगी वो आपकी millimeters में होगी यह सारी इस information आपको यहाँ पर दे रखेंगे जो भी आपकी dimensions हम लोग यूज़ करने वाले हैं, वो आपकी millimeters में होगी और इस project के regarding जो भी आपके specifications हैं, वो आपको यहाँ पर दे रखें कि हम लोग इस project में क्या-क्या quotes का use करने वाले हैं, वो सारी चीज़े information आपको इसमें मिल जाएगी general specifications में, इसके वाद आप Nash देखेंगे, यह देखेंगे, यहाँ पर आपको पूरा foundation का detail दे रखा है, कि foundation में क्या-क्या execute करने जा रहे हैं, उसकी क्या bearing capacity होगी, वो कितना load bear कर सकता है, वो आपको यहाँ पर दे रखा है, यह देखेंगे, यह आपका allowable soil bearing capacity आपको 150 KPA दे रखा है, अब यह KPA क्या होता है, बहुत सारे civil engineers होते हैं, इनमें confusion होती है, KPA क्या है, एक आपका pressure का unit है, जिसको क्या बोलते हैं, किलो पासकल, और एक किलो पासकल में, आपका 0.001 Newton पर mm2 होता है, यह चीज़ आपको पता होनी चाहिए, और इस project के excavation के regarding आपका detail दे रखा है, यह देखेंगे, आपको CPEG के regarding detail दे रखा है, अगर आप excavation कर रहे हैं, वहाँ पे CPEG हो रहा है, तो सबसे पहले आपको CPEG को train out करना है, उसके बाद ही आपको concrete place करना है, तो इस तरसे बहुत सारे specifications होते हैं, नेस देखेंगे आप, यह आपको loading का detail दे रखा है, जो भी आपकी loads आ रहे हैं, उसका complete detail आपको यहाँ पे मिलेगा, यह आपका dead load का detail दे रखा है, यह आपका जो live load है, उसका detail है, यहाँ पे यह आपका जो wind load है, और जो आपका अर्थ की load आपका इसका detail आपको यहाँ पे मिल जाएगा, और उसमें कौन सा code यूज हो रहा है, उसकी detailing आपको यहाँ पे मिलेगी, next आप देखेंगे, यह आपको concrete के specifications आपको यहाँ पे दे रखें, concrete के regarding इस project में, आपके जो भी specifications है, वो आपको यहाँ पे मिल जाएगे, concrete में हम कौन सा code यूज करते हैं, वो आपको यहाँ पे दे रखा, IS 456-2000 हम लोग code यूज करने वाले हैं, इसके बाद जितने भी इस project में आपके RCC मेंबर हैं, उसमें हम लोग किस grade का concrete यूज करेंगे, वो आपको दे रखा है, M20 grade का हम लोग concrete यूज करने वाले हैं, जिसका ratio होता है, 1, 1.5 and 3, 1 for the cement, 1.5 for the sand and 3 for the aggregate, उसके वाद आपको यहा content होना चाहिए, उसका आपको पूरा detail दे रखा है, यहां पर देखेंगे, आप minimum free water cement ratio आपका 0.55 दे रखा है, means आपका जो cement में जो आपको water percentage रखना है, वो आपको 55% रखना है, इसके बाद आपको minimum cement content भी दे रखा है 300 kg, एक मीटर क्यूब में कम से का आपका 300 kg आपके cement होन reinforce के regarding, यहां पर आपको पूरा detail मिलेगा, reinforce के regarding means आपको किस grade का steel यूज़ करना है, तो यहां पर आपको दे रखा है, हम लोग इसमें FE 500 TMT use कर रहे है, FE क्या होता है, iron को represent करता है, और जो आपका 500 होता है, वो आपका steel का yield strength होता है, Newton per mm square में, और यह जो आपका TMT लिखा है, TMT कोई बार नहीं होता है, TMT आपका एक process होता है, thermomechanically treated bar, जिसके थो आपका बार manufacture होता है, किसी next video में आपको बहुत ही detail में discuss करूँगा, कि TMT का क्या meaning होता है, क्या process होता है, वो चीज़े, next आप यहां पर देखेंगे, आपको ज slab है, और जो steer case है, उसमें आपको 10 mm प्लस माइनस का tolerance दे रखा है, और जो आपके beams है, जो columns है, और जो आपके foundation है, उसमें आपको प्लस माइनस 15 mm का tolerance दे रखा है, वो चीज़े, next आप देखेंगे, concrete cover का भी आपको यहां पर detail दे रखा है, जितने भी आपके concrete cover है, उसका आपको यहां पर detail मिलेगा, जो भी आपके concrete cover आ रहा है, जितने भी RCC elements में आ रहा है, उसका सभी का यहां पर detail दे रखा है, जो beams है, उसका आपको 30 mm cover दे रखा है, और जो आपके columns है, उसका आपको 40 mm cover दे रखा है, और जो floor, slab और staircase है, उसका आपको 20M cover दे रखा है और foundation उसका आपको 50M cover दे रखा है तो यहाँ पर आपकी सारी detail आपको मिलेगे नेस्ट आप देखेंगे यहाँ पर आपको timber का भी detail दे रखा है जो हम लोग इस project में timber यूज करने बाले हैं उस timber के regarding आपके क्या specifications होंगे वो चीज यहाँ पर आपको सीखरी को मिलेगी आप यह देखेंगे आपको यह timber दे रखा है timber जो हम लोग यूज कर रहे हैं उसके लिए कौन सा IS code यूज होगा वो आपको यह दे रखा है IS883 और उस जो हम timber यूज कर रहे हैं उसका जो moisture content हो कितना moisture content होना चाहिए उसका detail आपको दे रखा है cell not exceed 12% और जो timber यूज हो रही है उसकी क्या density होगी वो भी आपको यहाँ पर दे रखा है जो हम formwork यूज करने वाले हैं concrete को mold करने के लिए उसके क्या specifications होगे उसका आपको detail दे रखा basically वह आपका IS456-2000 से होता है और जब formwork आप concrete cast कर देंगे उसके जब आपका formwork stripping करेंगे तो उसका क्या specification होगा उसके भी आपको यहाँ पर IS code का reference दिया हुआ है नेस्ट आप देखेंगे engineers जब भी आपके पास drawing आता है तो आपको जांदा दिमाग नहीं लगाना है सबसे पहले आपको क्या करना है footing का schedule खोलना है footing का schedule खोलना है तो यह देखेंगे आपको फूटेंग का schedule दे रखा है इस project में हम लोग 3 footing यूज कर रहा है यह आपका F1 footing है यह आपका F2 footing है और यह आपका F3 footing है ं तो F1 F2 और F3 footyo है हम लोग इस project में यूज कर रहा है जिसका length, जिसकी breadth और जिसका depth आपको यहाँ पर दे रखा है, यहाँ से आप take off कर सकते हैं और यहाँ पर देखेंगे आपको यह reinforcement का पूरा detail दे रखा है, जो मैं आपको किसी next video में detail में discuss करूँगा कि किस तरह से reinforcement के लिए हम लोग quantity take off करते हैं और next आप देखेंगे, यह जो आप देख रहे हैं यह आपको foundation का center line layout plan दे रखा है कोई भी drawing वहती है तो उसका आपको एक foundation का center line layout plan मिलता है, जिसमें आप यह देखेंगे, आपको grates दे रखी है जो आप यह देख रहे हैं, आपको यह दे रखा है, यह आपका A है, B है, यह आपका C दे रखा है तो यह जो आप ABC देख रहे हैं, वो क्या है? आपके vertical grade है और यहां पर जो आप 1, 2, 3 देख रहे हैं, यह आपको 1 दे रखा है, यह 2 दे रखा है, यह आपको 3 दे रखा है, तो जो आप ABC और 1, 2, 3 देख रहे हैं, यह आपके क्या है, vertical और horizontal grade है, इस grade की help से हम लोग construction site पे footings की और columns की जो position होती है, उसको mark करते हैं, तो सबसे पहले आपको यह चीज समझ में आनी चाहिए, तो यहाँ पर यह पूरा foundation का layout plan दे रखा है, I hope कि आपको यह समझ में आया होगा, next हम देखेंगे, next हम देखेंगे, आपको यह जो column है, उसका यह आपको center line layout plan दे रखा है, तो same चीज आपको यहाँ पर दे रखिए, आपको यह ABC यहाँ पर आपको same grade दे रखे है, same आपको यह ABC grade दे रखे है, और यह आपको 123 यहाँ पर यहाँ आपको grade दे रखे है, तो इसकी help से हम लोग construction site पर columns की marking कर लेते हैं, simple सी चीज है, next आप देखेंगे, यहाँ पर यह पूरे footing का section दे रखा है, जो आप यह देख रहे हैं, वो पूरी footing आपको यहाँ पर यह section दे रखा है, जिसमें आपको सारी details होगी, कि footing के नीचे हम लोग क्या क्या use करने वाले हैं, footing का आपका क्या depth होगा, यह देखेंगे, यहाँ पर आपको यह पूरा ground level दे रखा है, जो आप यह देख रहे हैं, यह आपको क्या है ground level दे रखा है, इस तरह से drawing में mostly mark किया जाता है, और ground level से जो आपका depth दे रखा है, वो कितना दे रखा है, आपको 1.5 meter दे रखा है, इसमें आप लोग देखेंगे, सबसे पहले footing के नीचे हम लोग क्या use कर रहा है, यह आपको stone sawling दे रखा है, यह देखेंगे, 150 mm का आपका यह stone sawling दे रखा है, जिसमें बेसिकली हम लोग stone fragment यूज करते हैं, या फिर broken bricks यूज करते हैं, जो आपको, जो आप PCC करने वाल हैं, उसके लिए एक hard bed provide करता है, और इसमें आपका PCC यूज हो रहा है, 100 mm का PCC यूज हो रहा है, जिसका जो ratio है, वो क्या है, 1 is to 2 is to 4 है, मींस आपका M15 grade का हम लोग PCC यूज कर रहा है, उसक यह जो आप यहां पर चीज़े देख पा रहे हैं, राइट साइड में, यह जो आप राइट साइड में यह चीज़े देख पा रहे हैं, यह क्या है जो आपकी external walls आ रही है, उस external wall के नीचे किस तरह का foundation होगा, किस तरह की हम machinery wall provide करेंगे, उहां पर आपका यह पूरा detail दे र रखा है, जिसमें हम लोग यह random revel machinery wall यूस कर रहे हैं, जिसमें cement water का जो ratio है, वो 1 to 4 का है, इसके बाद आप nest यहां पर देखेंगे, यह जो आपको दे रखा है, यह आपको internal walls का पूरा detail दे रखा है, जो भी buildings में आपकी internal walls होगी, उसके नीचे किस तरह का foundation होगा, किस तरह की machinery होगी, उसका आपको यह detail यहां पर दे रखा है, नेस्ट आप देखेंगे, यह आपको पूरा column का sections दे रखेंगे, और इसके बाद आप देखेंगे, इसमें पूरी columns की detail दे रखेंगे, किस तरह के columns के बार जाएंगे, कहां पर आपका overlap आएगा, कितना आपको overlapping length लेना, य आपको यह देखेंगे, आपको यहां पर यह बीम और column के junctions के detail दे रखेंगे, जब आपका beam column में encourage करेगा, तो उसके क्या specifications होगे, पूरा detail आपको यहां पर दे रखा है, तो यह सारी चीजे हम लोग अपने next video में discuss करेंगे, यह video काफी लंबा हो रहा है, इसलिए इस video के ल content मिलता रहेगा, okay, thank you so much for supporting us and encouraging our RQST team and see you in a next video, stay tuned.